हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो हम पढ़ रहे थे आपकी Hindi गुलमोहर का पाठ पंद्रह, ए भाई जरा देख के चलो, है ना। ये है नाटक, ओके, नाटक बताया गया है इसमें। तो हम उसका पहला दृश्य हम अपने लास्ट वीडियो में पढ़ चुके थे, आज हम उसके आगे का पढ़ेंगे। दूसरा दृश्य, दूसरा नज़ारा क्या था। राघव दरवाज़ा खटखटाता है ना, आंधी तूफान में वह दौड़ते हुए घर जाता है, दरवाज़ा खटखटाता है। राघव, माँ माँ दरवाज़ा खोलो। दरवाज़ा खटखटाता है और बोलता है कि माँ माँ दरवाज़ा खोलो। माँ दरवाज़ा खोलते हुए, है, दरवाज़ा खोलती है और बोलती हैं, इतनी देर कहाँ, इतनी देर तक कहाँ थे, आंधी तूफान का भी ध्यान नहीं। मतलब उन्हें उसे राघव को डांटती है और बोलती हैं कि इतनी देर तक कहाँ थे, आंधी तूफान का भी ध्यान नहीं था। राघव बोलता है, माँ मुझे कुछ दिखाई, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, मेरी आंखों में मिट्टी भर गई है ना। राघव बोलता है क्योंकि वह आंधी तूफान में दौड़ लगा कर आता है तो हवा तूफान में धूल मिट्टी उड़ती है तो वही उसकी आंख में चली जाती है, इसलिए उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता है। माँ चलो आंखें धुलवा दूँ। माँ बोलती है चलो आंखें धुलवा दूँ, और आंखें धुलवाती है किसकी, राघव की। फिर माँ अब थोड़ी देर लेट जाओ। माँ उसे बोलती है कि थोड़ी देर लेट जाओ, आराम करो। फिर राघव बोलता है माँ मेरी आंखों में बहुत दर्द है, ये खुल ही नहीं रही हैं। धूल मिट्टी की वजह से उसकी आंखें दर्द होने लगती हैं और उसकी आंखें खुलती नहीं हैं, उसे तकलीफ होती है। माँ बोलती है आंधी रुक ही नहीं रही, डॉक्टर चाचा को फ़ोन करती हूँ, आंधी रुकते ही चले आए। फ़ोन करती हैं, डॉक्टर साहब आते हैं, है ना। वे डॉक्टर को फ़ोन करती हैं कि आंधी रुकते ही आप आ जाएं, है ना, और ऐसा कहकर फ़ोन करती हैं तो डॉक्टर साहब आते हैं। डॉक्टर, मैंने राघव की आंखों में दवा डाल दी है, पट्टी भी लाया हूँ। पट्टी मीन्स एक कपड़े का लंबा टुकड़ा जो आंखों में बांध दिया जाता है, जिससे बार बार आंखें खोले ना, उसे आराम मिले। बांध देता हूँ, यह अब आराम करो। माँ और डॉक्टर चले जाते हैं ना। डॉक्टर साहब आते हैं, राघव की आंखों में दवा डालते हैं और पट्टी भी लाते हैं साथ में, उसे उसकी आंखों पर बांध देते हैं और दोनों चले जाते हैं। राघव, गौरव का घर पास ही है, क्यों ना उससे क्षमा मांग लूं, मैंने उसके साथ ठीक नहीं किया, है ना। राघव को अपनी गलती का एहसास होता है, उसे पछतावा होता है और वह बोलता है कि राघव, ए, सॉरी, गौरव का घर पास में ही है, क्यों ना मैं उसके घर जाकर उससे क्षमा मांग लूं, उससे माफ़ी मांग लूं, मैंने उसके साथ ठीक नहीं किया ना। उसे लगता है, एहसास होता है कि उसने गलत किया गौरव के साथ। तो चुपके चुपके घर से बाहर आता है ना, चुपके से वह घर के बाहर निकलता है। राघव ठोकर खाकर गिरता है। ओ, एक तो आंखों में पट्टी।
राघव जो है उसकी आंखों में पट्टी बंधी होने के कारण वह ठोकर खाकर गिर जाता है। फिर गौरव बोलता है, क्योंकि उसकी आंखों में पट्टी बंधी रहती है और वह गिर जाता है तो उसे वह पहचान नहीं पाता है और बोलता है, गौरव बोलता है, देखकर चलो भाई, रुको रुको, मैं उठाता हूँ। हाँ हाँ, कहाँ जा रहे थे? ऐसे अब खड़े हो जाओ, कहीं चोट तो नहीं लगी, है ना। वह उसकी मदद करता है, राघव की मदद करता है। कौन? गौरव मदद करता है। ये देखिए, ठोकर खाकर गिर जाता है, है ना। तो गौरव उसे देखता है और उसे बोलता है कि देखकर चलो भाई, रुको, मैं उठाता हूँ तुम्हें, आप खड़े हो जाओ। और उससे पूछता है कि कहीं चोट तो नहीं लगी। राघव बोलता है, तुमसे क्षमा मांगने, है ना, मतलब तुमसे क्षमा मांगने आया हूँ। आज मेरी आंखों पर पट्टी बंधी है, आज मुझे पता चला, जाने दो, बस कह दो क्षमा कर दिया। मतलब उसे अपनी गलती का एहसास होता, फिर भी वह पूरी बात नहीं करता, आधी अधूरी बात बोलता है और कहता है चलो जाने दो, बस कह दो इतना कि क्षमा कर दिया। गौरव गौरव बोलता है, मैं सुखमीत को बाहर तक छोड़ने आया था कि तुम्हारी आवाज़ सुनी, है ना। उसकी आवाज़ सुनकर वह उसके पास आता है और बोलता है कि तुम तो मेरे मित्र हो, क्षमा कैसी? मैं अपनी धुन में गाता हुआ जा रहा था, पत्थर का पता ही नहीं चला, गिर गया, तुम्हारा कोई दोष नहीं है, हम दोनों मित्र हैं। मतलब गौरव को इस बात का पता ही नहीं था कि राघव ने जानबूझकर रास्ते के बीचों बीच में पत्थर रखा था गौरव को गिराने के लिए, है ना। तो गौरव ने कहा कि क्षमा मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना, तुम मेरे मित्र हो, मैं तो अपने ही धुन में गाना गाते हुए जा रहा था और पत्थर का पता ही नहीं चला और वह गिर गया, इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, हम दोनों तो मित्र हैं, दोस्त हैं। तो राघव धीमे स्वर में बोलता है, उसे पछतावा होता है, तो वह बोलता है धीमे स्वर में, हाँ मित्र, अब हम मित्र ही रहेंगे, है ना। वह भी बोलता है राघव भी गौरव से कि हाँ मित्र, अब हम मित्र ही रहेंगे, और दोनों की दोस्ती हो जाती है। ये देखिए दोनों एक दूसरे से बात करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, now ये कंप्लीट हुआ चैप्टर हमारा। आप शब्दार्थ अच्छे से पढ़ेंगे, इस पाठ के कठिन शब्दों के अर्थ दिए हुए हैं, और उसके बाद आप एक्सरसाइज से ओरल क्वेश्चन, मौखिक प्रश्नों के उत्तर फाइंड करेंगे। ओके, I hope आपसे ओरल क्वेश्चन आंसर बनने चाहिए। Okay students, bye bye, good day.